दोस्तों नमस्कार एन्वर्णियात कर स्वाध़ दोस्तों मंगलवार यानि आज चीन में एक एर सो का आगाज होने वाला है जिसकी तैयारियां पूरी कर लिए इसके अलावा इसके घाटन का ही बस इंतिजार है इस एर सो में चीन के काफी नए एडवांस टेकनलोजी वहीं इक्यूपमेंट्स को डेमंस्ट्रेट किया जाना है दोस्तों खबर यह आ रही है कि इस एर सो में चीन का सबसे खतरनाग ड्रोन डवलू जेट टैन ड्रोन और एक अरली वार्णिंग एर काफ के जे फाइव हेंड़ भी सामिल होगा तो आएए जानते हैं क्या है इस ड्रोन और अरली वार्णिंग एर करफ की खासियत और किस तरह की तक्नीक से लेस है यह जीन के दो बहुत खतरनाक और एडवांस टेज डिफेंस एक्यूपमेंट्स तो दोस्तों अगर हम बात करें डवलू जेट ड्रोन्स की तो यह ड्रोन एक हाइपर सोनिक अनमेंट एरियल वीक करता है वहीं इसको एविएशन इंडस्ट्री कार्परेशन आफ चाहिया ने बनाया है इसको पहली बार चीन के सेवन्टी सेवन्टीन्थ मिलिटरी परेड में दिखाया गया था और 2019 और फिर 2021 के एर सो में भी डवलू जेट ड्रोन्स को स्पेस किया गया था दोस्तों यह सुपर सोनिक और हाइपर सोनिक टेकनलोजी से लेस है तता इसमें एक रॉकेट इंजिन भी लगा हुआ है जिसकी स्पीज सिक्स टू सैवन मैक थी है यानि यह ड्रोन साथ हजार चार सो से आठ हजार छैसो प्रती किलोमीटर की रफतार से उड़ सकता है वहीं यह अबजेक्ट्स पर सटीक निशाना लगा सकता है यह ड्रोन करीब 56,000 मीटर की उचाई पर भी यह ड्रोन उड़ सकता है और जमीन पर सटीक निशाना भी लगाने में सक्षम है जोस्तों अब हम अगर बात करें सांग जी केजे 500 एयर बोर्ण अर्ली वार्निंग एयरक्राफ सिस्टम की तो इसको चाइना के एयर फोर्स ने बनाया है इस भीमान को सांग जी एयर क्लाफ कर्पोरिशन ने डिवलप किया है वह ही अगर इसकी कारच्छम तक की बात करें तो यह अर्ली वार्निंग एयरक्राफ्ट सिस्टम वाई-9 एयर फ्रेम पर काम करता है यह भीमान केवल जरूरी जानकारी इकत्र करने तक ही सीमित नहीं है बलकि पूरी तरह से attacking aircraft के लिए तथा radar तथा जरूरी जानकारियों को इकत्र करके वह अपने control room तक भेजता है और air to air missile इस aircraft early warning system से भी attached है वहीं इसके अलाबा कम उचाई की cruise missile दुस्मन पर सटीक निशाना लगाने में भी सक्षम है दोस्तों आपको बता दें कि यह aircraft early warning system third generation का aircraft early warning system है तो यह थी पूरी बात चीन में चल रहे air soki जिसमें चीन अपने सबसे खतरनाक hypersonic drones और early warning aircraft को demonstrate कर सकता है दोस्तों अब में यार दीजिये नमस्क्राइब